Welcome to Lily artist fabric works. Video शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये डिज़ाइन आठ इंच की है, आप अपने पाम से मेज़र कर सकते हैं। और ये हमारा डार्क ग्रीन कलर का क्लॉथ है। अब हम डिज़ाइन को ट्रांसफ़र करेंगे Carbon पेपर की हेल्प से। Carbon से डिज़ाइन कैसे ट्रांसफ़र करते हैं, इस पर मैंने वीडियो बना रखी है, तो आप वहाँ से देखकर सीख सकते हैं। फ्लावर हम टू कलर से पेंट करेंगे और उसके बाद उसमें येलो का टच देंगे और ग्रीन, येलो और डार्क ग्रीन से लीव। ये ब्रश है सिक्स नंबर और ज़ीरो नंबर। सबसे पहले हम अपनी डिज़ाइन पे वाइट बेस लगाएंगे क्योंकि ये डार्क क्लॉथ है। और इसके बारे में अगर आपको वाइट बेस का डिटेल चाहिए तो मैंने डार्क ग्रीन क्लॉथ पे एक और वीडियो बनाई, उसमें भी बताई और येलो रोज़ में भी, तो आप वहाँ से देख के इसका रीज़न जान सकते हैं। वाइट और रेड को मिक्स करके हम पिंक कलर बनाएंगे। मिक्सिंग पे भी वीडियो मैंने बना रखी है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और red colour, dark red colour ऊपर से लगाएंगे। इस तरीके से हम ज़्यादा शेड नहीं करते हैं क्योंकि अक्सर हम अंदर की तरफ डार्क और बाहर की तरफ लाइट लगाते हैं, लेकिन मैं आज आपको उल्टी तरीके से बता रही हूँ और ये भी बहुत ज़्यादा ही प्यारा लगता है। तो आप वीडियो को कंप्लीट वॉच करें, बिल्कुल स्किप ना करें और इसको प्रैक्टिस करके मुझे इंस्टाग्राम पे सेंड कर सकते हैं। This pink colour can easily be made by mixing white and red. I have already uploaded a video on mixing. You can learn mixing technique by watching that video. अब आप बहुत ध्यान से आगे का वीडियो देखिए, सारा प्रोसेस केयरफुली, ताकि आपको पता चले कि मैं कैसे इसको शेड कर रही हूँ।
फ्लावर को पेंट करने के बाद हल्की सी कर्व लाइन डालेंगे बीच में और बाद में उसमें डिटेल डालेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। इस लीफ को हम लाइट ग्रीन और सैप ग्रीन से करेंगे और कुछ लीफ को हम फिर सैप ग्रीन और वाइट और कुछ को येलो और सैप ग्रीन से करेंगे। इसलिए आप बहुत ध्यान से देखिए ताकि आपको कॉम्बिनेशन समझ आए। कलर यही तीनों हैं, लेकिन इसको यूज़ कैसे करना है, तो इस, इसके लिए आपको बहुत ही केयरफुली और कंप्लीट वॉच करना पड़ेगा। हमारा क्लॉथ खुद ही ग्रीन कलर का है, इसीलिए जब हम लीफ का कॉम्बिनेशन लगाएंगे तो बहुत केयरफुल रहेंगे कलर कॉम्बिनेशन को लेके, वरना ऐसा भी हो सकता है कि आपके लीव और क्लॉथ दोनों का कलर बिल्कुल ही सेम होने के बाद डिज़ाइन बिल्कुल समझ ही ना आए। तो इसलिए आप इसको बहुत ध्यान से देखिए कि आप कैसे ग्रीन ही कलर पे ग्रीन लीफ बनाएंगे, लेकिन दोनों डिफ्रेंशिएट आराम से हो जाएगा। We will paint leaf by using white, yellow, light green and sap green by applying different type of combination, like you can use sap green with white and sap green with yellow, light green and sap green together. So watch complete video carefully for better understanding.
डिज़ाइन को कम्प्लीटली पेंट करने के बाद अब हम उसमें सारी डिटेल्स डालेंगे। लीफ में हम हल्की सी एक लाइन डालेंगे जो कि है बिल्कुल ही लाइट ग्रीन कलर की। आप ग्रीन कलर और वाइट मिक्स करके बना सकते हैं। और उसके बाद फ्लावर में हम डालेंगे येलो कलर का पराग, जो हमने शुरू में लाइट पिंक कलर की छोटी छोटी कर्व लाइन बनाई थी, उसी के साइड साइड पे हम येलो कलर का डॉट डॉट दे के पराग बनाएँगे। ध्यान से देखिए, आपको वीडियो में समझ आ जाएगा। और ये हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है, इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे। और ये डिज़ाइन का क्लोज लुक है। आप ये सारी वीडियोस भी देख सकते हैं।